हलो दोस्तों स्वागत है अपके अपने चाइनल लिव हैं लेट्स लरन में तो चलिए आज के सेशन में इस्टार्ट करते हैं इंडिक्स यानि घातांक घातांक का पूरा कंसेप्ट आज इस वीडियो में परहाने वाले हैं तो इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा देखे ताकि अपका कंसेप्ट किलियर हो जाए अब चलिए स्टार्ट करते हैं कि घातांक के पावर क्या होते हैं यानि इंडिक्स के पावर क्या होते हैं घात क्या होते हैं उसका डिफिनेशन क्या होता है पावर का डिफिनेशन क्या होता है इंडिक्स का डिफिनेशन क्या होता ह तो इन्हीं सब के चर्चा के साथ इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं आईए सबसे पहले जानते हैं कि इंडिक्स क्या है मान लेजिए कि कोई नंबर है और उसके कुछ पावर दिये गए है तो जो नंबर दिया गया है उसको हम लोग बेस बोलते हैं जो पावर रहते हैं उसके उसको हम लोग घात बोलते हैं जैसे यहां देखिए अगर हम टेन के पावर फावर कर दें तो यहां टेन क्या होगा बेस हो जाएगा यानि आधार इसको बोलेंगे और फावर आपका क्या है पावर है किलियर अब इसी को हम लोग घात बोलते हैं समाझ गए यानि 10 के 1,5 में 10 आपका बेस हो गया और 5 आपका क्या हुआ आपका पावर हुआ तो इसको घात बोलेंगे और इसी घात को हम लोग index बोलते है यानि घातान को बोलते है अब हो गया concept किलियर उस नंबर को ही पावर कहा जाता है, जैसे यहां देखिए, 7 गुने, 7 गुने, 7 गुने, 7, यहां पे 7 का मल्टिप्लाई कितना बर हुआ है, 1, 2, 3, 4, अब इसको क्या लिख सकते हैं, 7 के पावर, 4, अब यहां 7 क्या हो गया, आपका 20 हो गया, क्या हो गया, बेस हो गया, अधार हो गया, और 4 क्या हो गया, आपका, पावर हो गया, हो गया concept के लिएर, आपको बताते हैं, कुछ इंडिक्स के नियम, यानि उसके रूल बताते हैं, और उसकी फर्मूला बताते हैं, के लिएर, अब यहां देखिए इंडिक्स की कुछ रूल और फर्मूला पहला नियम क्या है घातां की गुननफल यानि घातां की गुननफल क्या होता है जब e की पावर m into e की पावर n into e की पावर 1 dot dot रहे तो क्या होगा सभी पावरों को add कर देगे यानि e की पावर m plus n plus 1 dot dot जैसे x के प 5 into x के पावर 4 into x के पावर 7 अब क्या करेंगे सभी पावरों को add कर देंगे x के पावर 5 plus 4 plus 7 अब क्या होगा एड कीजिए 5 plus 4 यानि 9 9 plus 7 कितना होता है 16 हो जाता है तो यह हुआ आपका पहला नियम किलियर आपको बताते हैं दूसरा नियम घातां की ये भाग अब घातां की की भाग क्या होता है जब e की पावर m भागा e की पावर n रहे तो क्या होगा e की पावर m बता e की पावर n is equal to e की पावर m minus n अब example से समझे जैसे x के पावर 13 डिवाइड x के पावर 5 अब यहाँ डिवाइड में है तो क्या करते हैं बता में ले जाते हैं x के पावर 13 अब बटा में X के पावर 5, आप क्या करेंगे, पावर को माइनस कर देंगे, X के पावर 13 माइनस 5, माइनस कर लिजे कितना आएगा, X के पावर 8 आ गया, ये आपका हुआ दूसरा नियम, किलियर, आपको बताते हैं तीसरा नियम, घात की घात, यानि पावर की पावर क्या होती है, बड़ा कोष्ट है, मजला कोष्ट है और सबसे छोटा कोष्ट है, सबसे छोटा कोष्ट में क्या लिखा है कि E की पावर M का होल पावर N और मजले कोष्ट का होल पावर 1 है और सबसे बरे पावर का होल पावर P है, तो क्या होगा E की पावर M into N into 1 into P, यानि जब यहाँ पाव को multiple कर लेते हैं तो चलिए example से समझें इस परकार के question में x के जितने भी power होते हैं उनके power को multiple कर देते हैं यहां देखिए x के power 5 multiple 3 multiple 2 multiple 5 तो क्या होगा x की power 535 15 तू जा 30 आ 35 जा कितना होता है 150 यह आपका तीसरा नियम हो गया हो गया concept के लिए अब देखिए चोठा नियम गुननफल की power गुननफल की power क्या होती है जब a into b into c रहता है तो क्या लिखते हैं a के power n into b के power n into c के power n dot dot अब example से समझाते हैं आदेखिए 5,2,3 अब इसका power दे देते हैं 2 तो क्या लिख सकते हैं हम 5 के power 2 into 2 के power 2 into 3 के power 2 किलर तो ये हो गया आपका चोठा नियम अब बताते हैं पचवा नियम बेउतकरम का नियम बेउतकरम का नियम क्या होता है तो पहला नियम देखिए जब a के power m रहता है तो उसको क्या लिखते हैं वन बटा में a के power minus m अब इसका example पहले समझ लेजिए अगर हम 5 के power 3 लिखते हैं तो इसको क्या लिख सकते हैं नियम क्या बताए गया है वन बटा में 5 के power minus 3 हो गया concept किलियर अब नियम देखिए आगे क्या कर रहा है जब a के power minus n हो तो लिख सकते हैं वन बटा में a के power n इसको भी example बताते हैं ज जब 7 के power minus 2 रहता है तो क्या लिख सकते हैं नियम का रहता है वन बटा में 7 के power 2 हो जाएगा हो गया concept किलियर तो यह हुए आपके पच्वा नियम अब इसकी दूसरा नियम बताते हैं अब देखिए दूसरा नियम ए बटा बी का whole power एम रहता है तो उसको कैसे लिखेंगे example देखिए दो बटा 7 का whole power 3 हो गया इस नियम पर सेट और इसकोल टू के बाद क्या करा है कि B by A का whole power minus M अब यहां देखिए 7 बटा 2 का whole power minus 3 हो गया concept के लिए यहां A बटा B का whole power M is equal to B by A का whole power minus M होगा तो यहां देखिए by 7 का whole power Q is equal to 7 by 2 का whole power minus Q concept clear इस तरह आपको अध्यन करना है और बेहतर skill बनाना है तो आप लोग मेरे channel को subscribe कर देजिए और bell icon को दबा देजिए तो चलिए आज का video इतना ही पर समाप्त करते हैं और फिर मिलते हैं हम लोग अगले video में love you all thank you thank you so much